सची काल दोस्तो, वेलकम टू सिद्धू केरियर पॉइंट, एहे सिद्धू केरियर पॉइंट साड़ा चैनल नमा शुरू किता है, इन्हों सब्सक्राइब करो और प्लीज वीडियो देखो, जे पसांद आँ यहने तो ना नो लाइक जरूर करेो, ए दे विच तो नो पंजा साइंस दी, हिस्ट्री दी, शिशालोजी दी, या फिर एकनोमिक्स दी, राइट, आज एक छोटा जा लेक्चर असीम प्लास टू दे, सॉलिड स्टेट दे चप्टर दे शुरू कर रहे आँगे, सॉलिड स्टेट असन दे विच ठोस पदार्थनू कहने आ, बेसीकली मैटर हुँदा, मैटर मतलव कोई वी चीज, जिस हदा वाजन होवे, मास होवे मतलव, राइट, जाँ हो जगा के रे, स्पेस के रे, उसनों मैटर कहने आ, चहे हो हवा है, पाणी है, पैंसल है, रेजर है, टेबल है, चेर है, राइट, कोई वी चीज, ओह दिया मैटर, ठोस जिमें पैन हो गया टेबल हो गया लिकुड यानी तरल पदार्थ जिमें पाणी राइट गैस जड़ी गैसियस फ़र्म दे विच वंदिया इन्ना जब बेसीकली फार्क की हुंदा गा सब्तों वड़ा अगर कमिस्ट्री दे पॉइंट दे नालगाल करिये ता एदे इंटर मॉलिकुलर फोर्स ओफ अट्रेक्शन राइट जे यह सोलिड परड़क्ट है ता ओधी इंटर मॉलिकुलर फोर्स हाजो ओ एदना बहुत स्ट्रॉंग ग्रिप हो नादी राइट अगर उखो लिकुड ता लवू लूजली पैक होणगे अगर गैसियस आ फिर बिलक अगर लिकुड ने ताउना विच फोर्स थोड़ियां कट होणगे अगर गैसियस ने ताउन खुल लेने किते भी आ जा सकते ने इस एक्जामपल दे मां तुसी परफ्यूम छिड़क दियों अपनी बॉड़ी ते ता ओधे नाल पूरे रूम दे बिच स्मेल ले जो फैल ज करांगे सॉलिड स्टेट केडे केडे होणगे सब्तों पहला ओदी प्रोपटी होगीнул फोर्स ओफ्यूम पार्टिकल म्रां दो फोर्स ओफ आट्रेक्शण जोंग होगी और दूसरी गल करदे इनाल दियों आल्जूम रिजिडिति यान्रे आल हो सक्त होनगे रिजड होनगे तीसरा ओहो फ्लो नहीं कर सकते हैं यह चैनल फ्लो जिमें के पाणी डोल दानिया अग्ये चला जन्दा सॉलिड जित्ते प्याओ थी प्यार होगा राइट फेर ओदे विच गल कर ये उन्ना दा डेफिनेट वॉल्यूम होगा ते डेफिनेट अधाय दाद साकते हो तुसी ते उन्ना दी कोई ना कोई शेप जरूर होगी राइट सो डैंस्टी उन्ना दी हाई होंदी है जाधा तर हाई डैंस्टी हुंदी है और in compressible होंदेने मतलब उन्ना नों तुसीं दवा नहीं सकते incompressible right हुण जाए गाल करिए solid दी classification दी classification एसनू किस तरीके नाळसी वंड़ साकदे हाँ ता बेसिकली solid दो तरीक्याँच बंड़ दे हाँ एक हुण देने साथे crystalline solid ते दूसरे हुण देने साथे amorphous solid हुण इन्ना दे विच्च की अंतरा की फार्का एक हुण दे की ने जेड़े crystalline solid हुण देने इन्ना दा regular pattern हुण particles दा जे regular pattern दी गाल कर रहे आसी ताहे दा मतलो जो metric shape भी उन्ना दी सही होगी जो metric shape है जो ओ ना दी definite होनिया कोई ना कोई fix position होनिया ना दी melting point उन्ना दा पिगलन दारा जेड़ा ओ भी बड़ा sharp हुगा एने इस्ट्रोपिक होन गे heat of fuse ना जड़ी होना दी ओ कोई ना कोई definite हुभी एन्ने ही point ते हो fuse हो सकते अगर गल करी होना दी cleavage दी ता बड़ी clean cleavage होनी होना clean cleavage दा मतलो किया राजे अगर तुसी उन्हों चक्कू नाल काट दे हो ता बड़ा ही साबसुत्रावने कट्या जानाए ते एहे true solid होन देने जो actual दे विच होन देने अगर गल करी है amorphous दी ए दे विच कोई regular particle पार्टिकल पैटरन नी यानी irregular particle पैटरन होनगा राइट फेर melting point कोई range होन या temperature दी isotropic nature दे होनगे heat of fusion भी कोई definite नी वाद काट होसाग दिया और irregular काट हुगा irregular काट मतलव एदे विच clean cleavage नहीं होगी irregular काट मतलव अगर तुसी चाकू नहीं काट दे होंगे ता वाद काट अगे बिच्छे कटे जानगे बिल्कुल स्मूथ कटिंग नहीं होगी ते सॉलेड सीडो सॉलेड होंदे ने जो असलियत विच्छ सॉलेड नहीं होंदे राइट सो इना नो अशी सीडो सॉलेड भी कैसा कदे आंगे या एदे विच बेटा सॉपर कूल्ड लिकुड भी आंदे ने सॉपर कूल्ड लिकुड जिनना नो बहुत जादा लो टेंपरेचर तेल जाके या प्रेशर डाउन करके असी लिकुड दे विच्छ तब्दील किता होंदा राइट सो इना दे यूजिस की हो सकते ने अगर असी गल करिये अमॉर्फस सॉलिड दे यूजिस दी यूजिस ओफ अमॉर्फस सॉलिड राइट सब तो पहला बेटा इन ओर्गैनिक ग्लासिज दे विच्छ दे इस्तेमाल किता जन्दा है जी मैं अपके दिये कच्च बनोना तुसी प्लास्टिक दे विच्छ चेर बन दिया मग बन दा या प्लास्टिक दे यूटेंसिल याणी पांडे बन दे ने ओ सारे अमॉर्फोस सॉलिड दे हुन देने इस तो अलावा सिलीका सिलीका की करदा सिलीका नूँ फोटोवोल्टिक सेल लाँ दे विच्छ भी बारत देया और सनलाइट नूँ इलेक्टरी सिटी दे विच्छ भी तबदील किता जन्दा है amorphous solid दे अग्गे बेटा जो असी दो गल्ना कितियां ने केडियां crystalline ते amorphous हुन इन्न नुभी अग्गे असी wand साथ देयां सब तो पहला गल कर देयां crystalline solid दी crystalline solid दी classification इन्न नुग इस तरीके ना wand सकतेयां solids classification classification मतलब इन्न इन्न होर किडियां किडियां टाइपस हो सकतेयां सब तो पहला है दे विच ओंदारा जे आयनिक solids फेर आंदागा molecular solids उस्तों बाग covalent solids covalent solids नूँ बेटा network solid भी असी कह सकतेया राइट चोथे आंदेने साड़े metallic solids होन अगर इन्न दी briefly गल करिये ता आयनिक solid मतलब की होगा आयनिक solid दा मतलब बेटा ions दी गल करांगे molecular देविच उदे molecules दी गल होगी covalent देविच हो सकता उन्ना दी electron शेर होण यह उना दा network बणया हुए ते metallic solid दे विच गल किती जावे जी दे विच गल करांगे केड़े particle तो बन देने किस तरह निया इन्ना दे विचकार forces होण गिया कि यह दे विच example लह सकते कि यह उख electrically conduct कर देने या नहीं कर दे अगर कर देने ता किस point तक कर सकते कि यह उना दी nature हो सकते यह सारे regarding नेक्स्ट लेक्चर दे विच गल कर देया ते इन टोपिक्स दे नाड related numerical वी तो नो सारे इथे solved करवाए जानगे अगर तो नो वीडियो पसान दाई ता प्लीज बेटा लाइक जरूर करना और बेल आइकन दबाके एह चैनल नो सब्सक्राइब करना जो तुसे कोमेंट्स दे विच पाऊंगे प्लस टू तक दे तक्रीबन सारे सब्जेक्ट दे solution पंजाबी दे विच तो अनो प्रोवाइड करांगे राइट सो प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल थैंक यू